कौमिजिन राजु श्रिवास्तफ के फान्स के लिए एक गुड नियूज है तीकर दोक्टर्स का कहना है कि उन्हें होश नहीं आया है 10 अगस्त को राजु श्रिवास्तफ को दिल का दोडा पड़ा था और उसके बात से ही वो दिल्ली के इम्स हॉस्पिटल में भरती थे राजुश्रिवास्तव करीब 15 दिन से बेहोश थे और उनकी हालत नाजुग बनी हुई थी अब लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक उनके स्वास्त में पहले से ज्यादा सुधार है न्यूज एजनसी एनाई की रिपोर्ट के मुताबिक राजुश्रिवास्तव को होश आ गया है रिपोर्ट के मुताबिक राजुश्रिवास्तव के परसनल सेक्रेटरी गर्वित नारंग ने बताया है कि कॉमेजिन को 15 दिन बाद होश आया है और डॉक्टर्स उसके स्वास्त पर नज़र रख्ये हुए है वहीं उनकी तमियत में भी सुधार है वहीं दूसरी और कुछ लोगों का कहना है कि राजुश्रिवास्तव अभी वेंटीलेटर पर ही है होश नहीं आया है लेकिन बीपी भी वेंटीलेटर का ड्रोल मोड पर है डॉक्टर्स के मुताबिक मेडिकल लांगवज में स्थिती अभी M1 से M3 हुई है बता दे कि कॉमेटिंट राजुश्रिवास्तव इंट्रेन्मेंट इंडस्ट्री में 1980 से आक्टिव है लेकिन वो The Great Indian Laughter Challenge के पहले सीजन में भाग लेन इसमेह राजुश्रिवास्तव उत्तर प्रदेश फिल्म विकास प्रशिक्षन के अध्यक्षे